जय श्रीकृष्णामित्रो जय महासमसानकाली श्रीकृष्णा जनमाष्टमी के शुब दिवश पर मैं आपके शमक्ष बहुती चमबतकारी उपाई लेके आया हूँ जिसका परिणाम आप खुद बाख खुद देखेंगे वो भी तुरंथ अगर आपको अपने जीवन काल में किसी भी तरह की कोई समस्या है परिवारिक समस्या हो चाहे वो किसी भी तरह की कोई समस्या हो तो इस उपाई के दुआरा आप अपनी समस्या का समाधान कर सकते हो और आप सभी का इतना प्यार देखते हुए मेरी तरब से आपके लिए उपहार है तो किर्प्या करके वीडियो को पुरा देखिएगा और किर्प्या करके जन्माष्टमी के सुब अपसर पर कमेंट कर दीजेगा चैया शिरी किर्षना लिखकर और अम मैं आपको उपाय के बारे में जानकारी देता हूँ आपको जन्माष्टमी की रात्री ये उपाय आपको करना है सुब समय है रात्री के बारा बचकर दस मिनट से आपको शुरू करना है और आप मंतर सुन लिजिए ओम किर्षनाय वाशुदेवाय हरे परमात्मने पड़त कलेश नशाय गोविंदाय नमो नमा मंतर का जावा आप कंसे कम आपको तीस मिनट तक तो करना है आपको पूरफदिशा की तरफ या उत्तर दिशा की तरफ मुख करके अपने सामने घी का धीपक जलाना है मंदर का आपको निरंतर चाप करते रहना है बहुत ही उर्जा प्राप्त होगी है इस उपाय को करने के बाद जब आप यह तो आपको खुदबख खुद एहसास होगा और आप अपने जीवन काल में बहुत आनन्द महसूस करेंगे और साथ में आपकी जो भी समस्या है वो दूर हो चाहिए तो किरपया करके इस वीडियो को लाइक चुरूर कर दीजेगा मेरे तरफ से पास ताविज आपके लिए उपहार है अगर आप ये उपहार पराप्त करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कर दीजेगा और कमेंट कर अगर आपको इस उपाय में किसी भी तरह की कोई समस्य आती है तो आप कमेंट कर दीजेगा और अगर आप किसी अन्य विशे के उपर वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कर दीजेगा तो अभी के लिए इतना ही जै श्रीकिष्ण, जै मासाम सांगा झाल